Hey everyone, this is Prem Educational Hix के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर आपका एक बार फिर से वेलकम है। हम आपके टर्म टू के सिलेबस को पढ़ रहे हैं, क्लास नाइन्थ इंग्लिश के बीहाइव के टर्म टू में आने वाला chapter, chapter number nine The Bond of Love पढ़ रहे हैं हम। हमने ऑलरेडी इस चैप्टर के दो पार्ट्स आपके लिए अपलोड कर रखे हैं, यानी अप टू पैराग्राफ नंबर सिक्सटीन हमने उन दोनों पार्ट्स में कवर कर रखा है। अगर आपने उन दोनों वीडियोस को नहीं देखा है ना, तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चले जाओ, आपको उन दोनों वीडियोस की लिंक मिल जाएगी, जाकर आप वहां से देख सकते हो। So we will start from paragraph number seventeen and this is going to be the last part of this chapter. और एक चीज और मैं आपको बता दूं कि Part-2 के लास्ट में हमने पढ़ा था कि भाई जो बाबा था यानी जो बियर था वो काफी बड़ा हो गया था, भालू काफी बड़ा हो गया था, इसलिए उसे घर में नहीं रखा जा सकता था और इसलिए उसे मैसूर के चिड़ियाघर भेज दिया गया था। चिड़ियाघर जाने के बाद वो अपने मालकिन को काफी मिस करता था और उसकी मालकिन उसको मिस करती थी। तीन महीने के लंबे गैप के बाद उसकी मालकिन उससे मिलने चाहती है और अब इनके मिलन का जो सीन है वो मैं आपको बताने जा रहा हूं पैराग्राफ नंबर सेवनटीन में। So let's get started. For the next three hours she would not leave that cage. Author कहता है कि भाई जैसे ही मेरी पत्नी बाबा से मिलती है, उसके पिंजड़े के पास पहुंचती है ना, तो भाई तीन घंटे तक तो वो पिंजड़े से कहीं नहीं जाती है, उसी पिंजड़े के पास बैठी रहती है। She gave him tea, lemonade, cakes, ice cream and what not. और ये जो बाबा था ये सब कुछ खाता था, इसलिए इसकी मालकिन वहीं पिंजड़े के पास बैठकर, आप पिक्चर में देख सकते हो, सारी खाने पीने की चीजें फैली हुई हैं। ये जो ऑथर की पत्नी है ये बाबा को चाय, नींबू का रस, केक, आइसक्रीम और पता नहीं क्या क्या देती है खाने के लिए। Then closing time came and we have to leave. अब भाई धीरे धीरे अब जाने का समय हो गया था, जिंदगी भर वहीं चिड़ियाघर में तो रहना नहीं था ना। My wife cried bitterly, Baba cried bitterly. अब ये जो बाबा है, बाबा मतलब क्या है? बाबा मतलब वो भालू है, और जो ऑथर की पत्नी है ना, उन्होंने इस भालू का नाम प्यार से बाबा रख दिया था। बाबा मतलब छोटा बच्चा होता है, ठीक है। तो भाई जब जाने का समय हुआ तो ऑथर की पत्नी जाना नहीं चाहती थी उस बाबा को छोड़कर और रोने लगी। वो काफी बिटरली यानी फूट फूट कर रोने लगी, और बाबा भी अपनी मालकिन को छोड़ना नहीं चाहता था, इसलिए वो भी रोने लगा। Even the hardened curators and the keepers were depressed. और यहां तक कि भाई जो उस, अ, उस चिड़ियाघर का जो इंचार्ज था और जो जानवरों का देख रेख करने वाला था ना, वो भी इन दोनों के मिलन को देखकर काफी दुखी हो गए। उनको सचमुच लग रहा था कि इन दोनों के बीच में कितना प्यार है और ये दोनों सचमुच अलग हो रहे हैं। ऑथर कहता है कि जहां तक मेरी बात थी, I had reconciled myself to what I knew was going to happen next. Author कहता है कि भाई मुझे पता था कि अब आगे क्या होने वाला है, अब हम यहां से चले जाएंगे, बाबा यहीं रहने वाला है, तो ये सारी चीजें सोचकर मैंने अपने आप को रिकॉन्साइल कर रखा था, मतलब मैंने आपको, मैंने अपने आप को संभाल लिया था, रोक लिया था। मैं मिस तो कर रहा था बाबा को, लेकिन मुझे पता था कि अब हमें छोड़कर जाना ही है, तो भाई मैंने अपने आप को रोक कर रखा था, ठीक है। Paragraph number eighteen, oh please sir, she asked the curator, may I have my Baba back?
Hesitantly he answered, Madam, he belongs to the zoo and is government property now. अब भाई जब जो ऑथर की पत्नी थी अब जब चिड़ियाघर से जाने लगी ना तो यहाँ पर वो गिड़गिड़ाने लगी। किससे गिड़गिड़ाने लगी? जो चिड़ियाघर का इंचार्ज था ना, जो क्यूरेटर था, उससे कहने लगी please sir may I have my Baba back, क्या मैं इस भालू, इस बाबा को वापस ले जा सकती हूँ अपने घर? अब ये जो क्यूरेटर था, जो इंचार्ज था उस चिड़ियाघर का, वो बहुत ही हिचकिचाते हुए कहता है कि madam he belongs to the zoo, अब ये चिड़ियाघर की प्रॉपर्टी हो गई है और गवर्नमेंट इसकी देखभाल करती है, अब ये गवर्नमेंट की प्रॉपर्टी है। I can not give away government property और इसलिए मैं किसी भी गवर्नमेंट प्रॉपर्टी को आपको नहीं दे सकता। लेकिन आगे वो बताता है कि आप इसे कैसे घर ले जा सकते हो, but if my boss the superintendent at Bangalore agrees certainly you may have him back. अब जो इंचार्ज था उस चिड़ियाघर का वो ऑथर की पत्नी को कहता है कि आ, मैं तो आपको नहीं दे सकता, लेकिन जो मेरा बॉस है, जो सुपरिटेंडेंट है इस चिड़ियाघर का, वो बैंगलोर में रहता है और अगर वो एग्री कर जाता है, वो मान जाता है, तो सर्टेनली यानी निश्चित ही आप बाबा को अपने घर ले जा सकती हैं। अब आगे क्या होता है, paragraph number 19, there followed the return journey to Bangalore and a visit to the superintendent's bungalow. अब जो ऑथर थी और उसका पत्नी, ये दोनों वापस बैंगलोर जाते हैं सुपरिटेंडेंट के घर पर, सुपरिटेंडेंट के बैंगलोर में वो वापस जाते हैं, रिटर्न होते हैं। अ टीयरफुल प्लीडिंग, और जैसे ही ऑथर की पत्नी सुपरिटेंडेंट के घर पहुँचती है ना, वो बहुत ही रोने लगती है और गिड़गिड़ाने लगती है। प्लीडिंग का मतलब गिड़गिड़ाने लगती है और कहती है कि Baba and I are both fretting for each other. मैं बाबा के बिना नहीं रह पा रही हूं और बाबा मेरे बिना नहीं रह पा रहा है। फ्रेटिंग का मतलब क्या होता है? फ्रेटिंग का मतलब होता है तड़प रहे हैं हम दोनों एक दूसरे के लिए, ठीक है। Will you please give him back to me. और ऑथर की पत्नी सुपरिटेंडेंट को समझाती है कि हम दोनों एक दूसरे के बिना नहीं रह पा रहे हैं, क्या आप हमें इसे वापस कर सकते हो क्या? He was a kind hearted man and consented. जो सुपरिटेंडेंट था चिड़ियाघर का, वो काफी दयालु व्यक्ति था, काफी नरम दिल का इंसान था और इसलिए वो कंसेंट कर गया, बात मान ली, ठीक है। और उस बाबा को ले जाने की अनुमति ऑथर को और उसकी पत्नी को उन्होंने दे दिया। नॉट ओनली दैट, और केवल यही नहीं, but he wrote to the curator, यहाँ तक कि उस सुपरिटेंडेंट ने ना उस चिड़ियाघर का जो इंचार्ज था उसको लेटर लिखा और कहा, क्या कहा? कहा कि भाई साहब, him to lend us a cage for transporting the bear to Bangalore. जो सुपरिटेंडेंट था ना, वो काफी दयालु व्यक्ति था, तो उसने ऑथर के पत्नी की बात मान ली और इतना तक भी कहा, उसने लेटर लिखा क्यूरेटर को, जो चिड़ियाघर का इंचार्ज था उसको लेटर लिखा और कहा कि lend us a cage for transporting the bear to Bangalore. मतलब कहा कि भाई आप इन दोनों को एक छोटा सा पिंजड़ा उधार दे दें ताकि उस बाबा को ट्रांसपोर्ट करके बैंगलोर लाया जा सके। ठीक है, तो काफी दयालु व्यक्ति था वो सुपरिटेंडेंट और इसलिए वो बाबा को ले जाने की अनुमति दे देता है। और यहाँ तक कि वो क्यूरेटर को पत्र लिखता है और कहता है कि भाई इन्हें एक पिंजड़ा भी दे दिया जाए ताकि इस पिंजड़े में भरकर उस भालू को वापस बैंगलोर लाया जा सके, अपने घर लाया जा सके। ठीक है, आगे देखते हैं पैराग्राफ नंबर 20 को। Back we went to Mysore again armed with the superintendent's letter. अब देखो वापस ऑथर अपनी पत्नी के साथ वहीं मैसूर की चिड़ियाघर में पहुँचता है और इस बार सुप्रिंटेंडेंट का लेटर भी इन दोनों के साथ में था। सुप्रिंटेंडेंट ने जो लेटर लिखा था अनुमति देते हुए, उन्होंने कहा था ना कि अब आप बाबा को ले जा सकते हो, और उस लेटर में यह भी लिखा था कि भाई एक पिंजड़ा भी देना है ताकि बाबा को भरकर वापस बैंगलोर लाया जा सके। Baba was driven into a small cage and hoisted on top of the car. अब जो भालू था यानी ब्रूनो, जिसको हम बाबा भी कहते हैं, बाबा को बड़े पिंजड़े से निकाल करना, ड्रिवन इनटू मतलब एक छोटे से पिंजड़े में डाल दिया गया और उस पिंजड़े को उठाकर hoisted on top of the car, उस पिंजड़े को उठाकर कार के ऊपर रख दिया गया। उस कार जिस कार में ऑथर और उसकी पत्नी चिड़ियाघर गए थे ना मिलने ब्रूनो से, तो उसी कार के ऊपर ब्रूनो को एक छोटे से पिंजड़े में रखकर उठा दिया गया, यानी उसी कार के ऊपर रख दिया गया। The cage was tied securely, ये जो छोटा सा पिंजरा था इसको अच्छे से बाँध दिया गया ताकि कहीं ब्रूनो गिर ना जाए। And a slow and careful return journey to Bangalore was accomplished. और फिर ऑथर धीरे धीरे और बहुत ही सावधानी से बैंगलोर वापस आता है। इनकी जर्नी एकम्प्लिस होती है। अकम्प्लिस का मतलब इनकी जर्नी सेफली पूरी हो जाती है। ठीक है, आगे हम पढ़ते हैं पैराग्राफ नंबर 21 को।
Hey dear learners, you must be preparing for your final exams and for this you too wanted to boost your preparation. Now for this you can opt Unacademy. There is an offer running till 28th of Feb. This offer is not only for CBSE students but also for all other boards. For CBSE students, there is an offer for class 10th and 12th. If you purchase an Unacademy Plus subscription for 3 months, you are going to get 1 month's extension bilkul free of cost.
तो इसके अलावा आप सीबीएसई, महाराष्ट्र बोर्ड, आईएससी, आईसीएसई और तमिलनाडु बोर्ड से होना तो आप अभी अनअकैडमी का सब्सक्रिप्शन प्लस सब्सक्रिप्शन लेने पर 12 महीने का अगर प्लस सब्सक्रिप्शन लेते हो या उससे ज़्यादा का लेते हो तो 2 महीने का एक्सटेंशन बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट दिया जाता है। अब भाई प्लस सब्सक्रिप्शन के बेनिफिट्स बहुत सारे हैं, लाइव क्लासेस दिए जाते हैं हिंदी एंड इंग्लिश दोनों में, और डाउट सेशन दिया जाता है आपको ऑडियो फीचर के through raise your hand feature आपके पास है जिससे आप अपने डाउट्स को पूछ सकते हो। PDF notes, live quizzes and test आपके लिए कंडक्ट कराए जाते हैं। इसके बाद भाई आपको ना पूरा एक जो पूरा कंटेंट है सभी सब्जेक्ट्स का वो एक ही सब्सक्रिप्शन के अंदर दे दिया जाता है, तो अनअकैडमी प्लस तो बहुत बेनिफिशियल है। सभी के लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। अगर आप मेरे कोड PREM का यूज़ करते हो तो आपको किसी भी परचेसिंग पर 10% लेस हो जाता है, याद रखना। Bye bye and go for it. Paragraph number 21, once home, a squad of coolies were engaged for special work in our compound. और भाई जब ब्रूनो को लेकर ये दोनों वापस बैंगलोर अपने घर पहुंचते हैं तो कई सारे कूली, मतलब बहुत सारे कूली को एक काम पर लगाया जाता है, एक स्पेशल वर्क, यानी जो बैंगलो था, जो इस ऑथर का बंगलो था ना, उसी बंगलो के कंपाउंड में एक बहुत ही स्पेशल काम किया जाता है। क्या काम किया जाता है? An island was made for Baba. इस ब्रूनो के लिए एक आइसलैंड ही बनवा दिया, एक आइलैंड ही बनवा दिया इनने। कैसा आइलैंड बनवाया? 20 फीट लंबा, 20 फीट लॉन्ग एंड 15 फीट वाइड और 15 फीट चौड़ा एक आइलैंड बनवाया गया इस ब्रूनो के लिए, ताकि ब्रूनो को कोई डिस्टर्ब ना कर पाए। And was surrounded by a dry pit और मोट। और ये जो आइलैंड था ना, ये चारों तरफ से एक नाली से घिरा हुआ था। ड्राई पिट किसको कहते हैं हम? आप किसी भी चिड़ियाघर में जाओ ना, आप देखोगे जो शेर होते हैं, जो टाइगर होते हैं, जो लेपर्ड होते हैं ना, वो जहां पर रखे जाते हैं उनके अगल बगल एक गड्ढा खोदा जाता है, चारों तरफ गड्ढा खोदा जाता है ताकि कोई जानवर उन तक ना पहुंच पाए और वो बाहर ना आ पाए। ठीक है, तो बिल्कुल ऐसे ही ब्रूनो के लिए जो आइलैंड बनवाया गया था उसके चारों तरफ एक गड्ढा खोद दिया गया, एक सूखा गड्ढा खोद दिया गया। 6 फीट वाइड ये जो गड्ढा था ये लगभग 6 फीट चौड़ा और 7 फीट गहरा था। ठीक है, a wooden box that once housed fowls was brought and put on the island for Baba to sleep in at night. और आइलैंड बनवाने के बाद एक लकड़ी का बक्सा था जो कि कभी यूज होता था मुर्गों को रखने के लिए। फाउल्स किसको कहते हैं? रूस्टर। रूस्टर जानते हो, जो सुबह उठकर कुकड़ू कहते हैं ना मुर्गे, उनको हम फाउल्स कहते हैं। तो भाई एक लकड़ी का डब्बा था जो कभी मुर्गों को रखने के लिए यूज होता था, वो आइलैंड में लाया जाता है और वहां पर बाबा को सोने के लिए रख दिया जाता है। ठीक है, straw was placed inside to keep him warm. उस लकड़ी के डब्बे के अंदर काफी घास फूस रखी जाती है ताकि बाबा आराम से सो सके, उसको ठंड ना लगे। And his baby the gnarled stump along with his gun, the piece of bamboo, both of which had been sentimentally preserved since he had been sent away to the zoo, were put back for him to play with. देखो अब भाई जब बाबा को रहने के लिए भी एक लकड़ी का बक्सा मिल गया था, उसके बाद ना क्या हुआ कि जो बेबी, जो उस बाबा, वो जो बाबा था ना, वो एक डंडे को, एक डंडे को अपने बेड के नीचे छुपा कर रखता था। ग्रा नाल्ड का मतलब क्या होता है? नाल्ड का मतलब होता है टेढ़ा मेढ़ा। ठीक है, तो वो टेढ़ा मेढ़ा सा एक स्टंप था, एक डंडा था जो बाबा अपने बेड के नीचे छुपा कर रखता था। और कभी भी उससे कोई कहता था कि भाई बेबी कहाँ है, तो वो उसी डंडे को निकालता था ना, तो वो डंडा और इसके साथ साथ जो बंदूक, बंदूक से वो खेलता था ना, मतलब बंदूक मतलब कौन सा बंदूक, वो एक बैम्बो का टुकड़ा था, एक बैम्बो की लकड़ी थी। और जब कभी भी कोई कहता था कि बेबी बाबा गन या बाबा फाइट तो वो क्या करता था, वो तुरंत बैम्बो को लेकर उसके ऊपर तान देता था ना। तो ये दोनों चीज, ये लकड़ी और ये बैम्बो का जो टुकड़ा था, ये दोनों सेंटिमेंटली प्रिजर्व किया गया था, मतलब बहुत ही इमोशंस के साथ उसे रखा गया था। जब बाबा को चिड़ियाघर में भेजा गया था ना, तो ऑथर और उसकी पत्नी ने ना बाबा के हर एक चीज को अपने पास रखा था। वो वापस वो डंडा जो गन के लिए इस्तेमाल होता था, जो बाबा गन के लिए खेलता था, और वो जो छोटा सा डंडा था जिसको वो कडल करता था, जिसको वो बेबी समझकर घुमाता था ना, ये दोनों चीजें वापस उसी आइलैंड में उसको खेलने के लिए रख दिया गया। Paragraph number 22, in a few days the coolies hoisted the cage onto the island and Baba was released. अब भाई जब पूरा आइलैंड बन के तैयार हो गया ना, तो जो कूली लोग थे ना, उन्होंने केज को ले आकर आइलैंड पे छोड़ दिया और बाबा को केज से रिलीज कर दिया गया। He was delighted. बाबा अपने आइलैंड में जाकर काफी खुश था। Standing on his hind leg, वो अपने पीछे के दोनों पैरों पर जाकर खड़ा हो गया। हिंड लेग्स मतलब पीछे के दोनों पैर, जैसे कुत्ते होते हैं ना, पीछे के दोनों पैर पे खड़े हो जाते हैं, आगे पैर ऐसे करके, बिल्कुल वैसे ही ये भालू भी जाकर खड़ा हो गया। He pointed his gun and cradled his baby. अब ये जो बाबा था ये अपना गन, मतलब जो स्टिक थी, उसको लेकर खेलने लगा, पॉइंट करने लगा, यानी तान दिया अपने गन को। गन एक्चुअल गन नहीं था, वो एक डंडा था जिसको गन की तरह वो समझता था और उसको लेकर तान दिया खेलने के लिए। और एक और डंडा था जिसको वो बेबी की तरह झुलाने लगा, क्रैडल करने लगा। ठीक है, तो इन दोनों चीजों से वो खेलता था। My wife spent hours sitting on the chair there while he sat on her lap. और जो ऑथर की पत्नी थी वो घंटों उसी आइलैंड पे रहती थी, और इसके बाद जो वो भालू था ना, वो इसी ऑथर की पत्नी के गोद में ऐसे पड़ा रहता था। He was 15 months old. अब ये जो भालू था लगभग 15 महीने पुराना हो गया था और इसलिए काफी भारी भी हो गया था ये। Paragraph number 23, the way my wife reaches the island and leaps, it is interesting. और भाई आइलैंड में जाने के लिए उसके अगल बगल चारों ओर गड्ढा बना था, तो जाना और आना ये भी काफी इंटरेस्टिंग था। कैसे ऑथर की पत्नी उस आइलैंड में जाती थी और फिर वहां से वापस आती थी, ये सुनकर आपको काफी अच्छा लगेगा। I have tied a rope to the overhanging branch of a mango tree with a loop at its end. Author कहता है कि भाई मैंने एक मैंगो ट्री यानी एक आम के पेड़ के डाली से मैंने एक रस्सी बांध दी थी और दूसरी तरफ भी मैंने एक रस्सी बांध दी। ठीक है, फिर हुआ क्या, with a loop at its one end, यानी जो मैंगो ट्री, लूप का मतलब क्या होता है, जैसे हम, अ, रस्सी को ऐसे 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 गोला बना देते हैं ना, ऐसे ऐसे, इसको कहते हैं लूप। तो इसी लूप पे ऑथर की पत्नी पैर रखती थी, एक पैर रखती थी and putting one foot in the loop, एक पैर इस लूप पे रखती थी, she kicks off with the other, और उसके बाद दूसरे पैर से छलांग लगाती थी to bridge the 6 foot gap that constitutes the width of the surrounding pit. और उसके बाद ये जो पूरा गड्ढा था, 6 फीट का लगभग गड्ढा था, ये 6 फीट चौड़ा था, इसकी जो चौड़ाई थी ये लगभग 6 फीट थी, तो यहां से ये छलांग लगाती थी और ये 6 फीट पार करके सीधा आइलैंड में पहुंच जाती थी। ये था आइलैंड। ठीक है, और उसके बाद देखो फिर क्या होता है, the return journey is made the same way, और इसी तरीके से वो वापस भी आती थी। But who can say now that a sloth bear has no sense of affection. लोग कहते हैं कि भाई भालू के पास कोई भी अफेक्शन नहीं होता, कोई भी प्यार नहीं होता, लेकिन ये सारी कहानी पढ़कर अब कौन कहेगा कि भालू के पास अफेक्शन नहीं होता, उनके पास इमोशन नहीं होता, उनके पास मेमोरी नहीं होती, उनके पास कोई कैरेक्टरिस्टिक नहीं होता? कोई कहेगा क्या? आपको इस कहानी को पढ़कर क्या लगा कमेंट सेक्शन में मुझे जरूर बताएं। So this is all about this story. I hope आपको ये पूरी कहानी बहुत अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छा लगा यार तो एक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब तो बनता है। बाय बाय, टेक केयर, मिलते हैं एक और धमाकेदार वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, ख्याल रखिए अपना।